Hello students, welcome to my channel. बेटा 6th क्लास के विद्यार्थियों को उड़ान कार्यपुस्तिका का हल मैं करवा रही हूँ गणित विषय का, और आज हम पाठ 4 क्षेत्रफल और परिमाप करेंगे। बहुत ही आसान सा पाठ है। अगर आप बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले बेटा सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि मेरा लेक्चर डलते ही आपके पास मैसेज आ जाए। चलिए देखते हैं क्या कहता है ये। क्या है बड़ा और क्या है छोटा। नीचे दिए गए चित्रों में जो आकृति बड़ी है उसे पहचान कर उस पर टिक का निशान लगाओ। तो भी ये देख लो, एक पत्ता ये और एक ये, बड़ा कौन सा है? ये वाला है। इन दोनों में ये वाला है और इनमें ये वाला है। बहुत सिंपल सी बात है। अब ये कहता है कि आपने यह निष्कर्ष कैसे निकाला कि कौन सी आकृति बड़ी है और कौन सी छोटी, कारण दीजिए। भाई जो आकृति ज़्यादा जगह घेर रही है वो बड़ी है और जो कम जगह घेर रही है वो छोटी है। तो हम लिख देंगे कि जो आकृति, जो आकृति अधिक स्थान घेरती है, अब जो स्थान घेर रही है ना वो उसका क्षेत्रफल कहलाता है। जो आकृति अधिक स्थान घेरती, नहीं लिखो बल्कि ये लिखो घेर रही है, वह बड़ी है, वह बड़ी है। और जो आकृति कम स्थान घेर रही है वह क्या है? छोटी है। ठीक है भाई, यानी कि जिसका क्षेत्रफल अधिक है वो बड़ी है, जिसका क्षेत्रफल कम है वो छोटी है। अब आगे है घेरा घेरा घेर। ठीक है, गगन और पवन कक्षा कक्ष में रखी दो मेज की सतहों को कॉपी या पुस्तक से ढककर उसे घेर रहे हैं, यह पता लगाने के लिए कि कौन सा टेबल बड़ा और कौन सा छोटा। ये गगन है, ये पवन है, ये एक मेज है, ये दूसरी मेज है, और वो उन पर एक जैसी किताब रख के देख रहे हैं कि भाई जिसकी पे ज़्यादा किताब आएंगी उसकी मेज बड़ी हो जाएगी। तो अब देखो भाई ये क्या कहता है, आओ गगन और पवन की मदद करें। करते हैं चलो। पहली मेज पर गगन ने 10 गणित की पुस्तकों से मेज की सतह को ढक दिया, यानी ये जो है इस पर 10 किताब आई हैं और ये जो है इस पर 14 किताब आई हैं। देख लो, रोहित ने दूसरी मेज की सतह को 14 गणित की पुस्तकों से ढक दिया, तो कौन सी मेज की सतह ज़्यादा जगह घेर रही है? तो सिंपल सी बात है भाई, जिस पर 14 किताबें आई हैं तो लिख दो जिस मेज पर 14 पुस्तक आई हैं, जिस मेज पर 14 पुस्तक आई हैं वह ज़्यादा, मैं साथ साथ बोल रही हूँ, आप लिख लीजिएगा जिनको राइटिंग समझ नहीं आ रही, जगह घेर रही है। बहुत सिंपल सी बात है भाई, जिस मेज पे ज़्यादा किताब आ रही है वो बड़ी है, जिस पे कम किताब आ रही है वो छोटी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आप भी यह गतिविधि अपनी कक्षा में करके देखें कि कौन सी टेबल ज़्यादा जगह घेर रही है, तो आप लिख दीजिएगा। आप अपनी क्लास में टेबल देख लेना। मान लो एक टेबल पर आठ पुस्तक आ रही हैं और एक पर दस, तो दस पुस्तक वाली ज़्यादा जगह घेरेगी। चलें आगे। इस गतिविधि में हमने मेज की सतह के क्षेत्रफल की गणना गणित की पुस्तक के क्षेत्रफल से की। हम यह कह सकते हैं कि देखो ज़रा, हम यह कह सकते हैं कि पहली मेज का क्षेत्रफल दस गणित की पुस्तक के क्षेत्रफल के बराबर है और दूसरी का क्षेत्रफल बता दो भाई कितना था, चौदह के बराबर है। और मान लो मेरे स्कूल में कोई और मान लो भाई मेरे स्कूल में कोई मेज है वो आठ किताबों की जगह घेर रही है, तो उसका क्षेत्रफल आठ पुस्तक के बराबर है। हो गया पूरा। आगे चलते हैं। अभी एक छोटी सी परिभाषा दे रहा है। बच्चों ध्यान दीजिए, हमने किसी आकृति द्वारा घेरी गई जगह के माप की तुलना दूसरी आकृति द्वारा घेरी गई जगह से की है, तो किसी आकृति द्वारा घेरी गई जगह उसका क्षेत्रफल कहलाती है। ठीक है, हमने कुछ वस्तुओं या आकृति द्वारा घेरे क्षेत्रफल की तुलना अन्य आकृतियों द्वारा घेरे गए क्षेत्रफल के माप से की है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते मैं ये बता दूं कि आगे जो आ रहा है वो सारा आपका यूं का यूं सेवन्थ क्लास का आ रहा है, तो उनके लिए जो लेक्चर बनाया है उसी को मैं यहाँ पर एडिट करके लिए आपके लिए डाल रही हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। खेलो टेन ग्राम।
आगे बढ़ते हैं टेन ग्राम। पता नहीं आप में से कुछ बच्चों ने सुना है या नहीं, मैंने अपने स्कूल स्टूडेंट्स के लिए टेन ग्राम ला भी रखा है। खेलो टेन ग्राम। टेन ग्राम क्या होता है? अगर आपके पास नहीं है आप बना लो, रंगीन कागज़ ले लो। क्या तुमने कभी टेन ग्राम के बारे में सुना है? यह बहुत ही मज़ेदार पजल है, इसे हम अलग अलग तरीक़ों से प्रयोग कर सकते हैं। चलिए पहले टेन ग्राम पजल तैयार करते हैं। टेन ग्राम पजल बनानी है, उसके लिए क्या करना है सुनते जाओ भाई ध्यान से। एक वर्गाकार कागज़ लीजिए, हाँ ये देखो, एक वर्गाकार कागज़ लीजिए। ये कागज़ ले लेना बिल्कुल बराबर, जिसकी लंबाई चार बाय चार हो, पाँच बाय पाँच हो, छः बाय छः हो। और इस वर्गाकार कागज़ को दो बराबर माप के बड़े से बड़े त्रिभुजाकार भागों में बांट सकते हो। बिल्कुल बांट सकते हैं, अभी बीच में से काट दो, ए ऐसे काट दो, दो त्रिभुज बन गए, त्रिभुज नंबर एक, त्रिभुज नंबर दो। ध्यान से सुनना, त्रिभुज नंबर एक को तो यूं का यूं रख लो और त्रिभुज नंबर दो को उठा लो। एक त्रिभुज तो ये अलग आ गया।
अब एक नंबर वाले त्रिभुज को पकड़ा, मैं अभी इसको ना आपको प्रैक्टिकल कागज़ से करके भी दिखा दूंगी। एक नंबर त्रिभुज ये है हमारा, और इसको भी बीच में से ऐसे काट दिया। सुन लो ध्यान से, ये एक नंबर का जो ऊपर वाला त्रिभुज है इसको लिया और इसको भी बीच में से काट दिया, तो ये दो टुकड़े इसके बन गए। क्लियर है? सबसे पहले बहुत आसान है वैसे तो, कागज़ की ज़रूरत भी नहीं। सबसे पहले वर्ग लिया, वर्ग को काटा तो दो टुकड़े बन गए। अब उस वर्ग के एक त्रिभुज को ऐसे काटा तो फिर से दो त्रिभुज हमारे बन गए। अब आगे बढ़ूँ मैं, देखिए अब आगे, अब दूसरे त्रिभुजाकार भाग में दूसरा भाग और ले लिया। ध्यान देना कर क्या रहा है ये, ए, ये दूसरा त्रिभुज लिया और उसको यहाँ से मोड़ दिया। ए, ये इसने यहाँ से ऐसे मोड़ रखा है, ये इस हिस्से को उल्टा करके मोड़ रखा है और फिर यहाँ से काट दिया। ठीक है, यहाँ से काट दिया, मतलब इतना कट गया तो ये हिस्सा बचा। मैं अभी आपको कागज़ से बना के दिखा दूंगी, अभी इस लग, इस, इसी को समझा लूँ फिर इसके जस्ट बाद। ठीक है, मोड़ दिया, मोड़ने के बाद इसको काट दिया। अब काटने के बाद एक त्रिभुज और अलग हो गया। अब क्या बचा, ये समलंब बचता है। अब ये समलंब बचा, इसके फिर दो टुकड़े कर लिए, तो एक टुकड़ा ये हो गया और एक ये हो गया। अब इनको क्या किया, अब वो भी देख लो फिर आगे तुम। अब ध्यान देना भाई, एक थोड़ा सा दोनों को फ्रेम में लाने की मैं कोशिश करती हूँ, थोड़ा सा छोटा करके दोनों को। आ, ये देखो, एक ये लेफ्ट वाला, एक राइट वाला। एक समलंब को तो यहाँ से काट दिया तो एक ट्रायंगल बच गया और एक स्क्वायर बच गया। और एक समलंब को ऐसे काटा है, एक मिनट भाई, एक समलंब को कैसे काटा है, इसके समानांतर। ठीक है, समझ में आ रही है बात, इस तरीके से। तो एक समांतर चतुर्भुज बच गया और एक ये, इस तरह हमारे पास कुल सात टुकड़े हो जाते हैं। आप अभी इसको देख ही लो। अभी मैं इसको पहले आपको ना कागज़ से काट कर दिखा देती हूँ, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, देखो बेटा, अब मैं आपको टेन ग्राम बना के दिखा रही हूँ। ये मैंने एक स्क्वायर शीट ले ली चार्ट की और ये बीच में से इसको मैंने मोड़ लिया। यही आपको बताया है, आप अपनी इसमें बुक में देख भी सकते हो कि ये देखो, फ़ोन मैंने बोला था कि मुझे, क्योंकि मेरे पास पीडीएफ नहीं है इसका, तो हम पहले इसको बीच में से काटेंगे और फिर इन दोनों त्रिभुजों को अलग-अलग टुकड़ों में काटेंगे। तो यहाँ देखोगे तो ज़्यादा अच्छे से आपको समझ आएगा। आप अपने घर में भी इसको आराम से बना सकते हो। हाँ, ये है कि भी थोड़ा मजबूती के लिए आपको मोटा या तो गत्ता ले लीजिए और उस पर कलर कर लीजिए। ठीक है, बन गई भी दो त्रिभुज। अब एक त्रिभुज को पकड़ो और बीच में से इसको फिर से मोड़ कर आधा आधा काट लो। ठीक है, तो हमारे पास दो त्रिभुज तैयार हो जाएंगे, टेन ग्राम के दो पार्ट्स आ जाएंगे।
हाँ, ये देखो भाई, दिख रहा है आपको, बिल्कुल बीचों बीच मैंने इसको काट दिया है। हो गया। ये तो हो गए दो त्रिभुज वाले भाग हमारे, भाग नंबर एक और दो। अब देखते हैं भाई तीसरे त्रिभुज, इस, इस त्रिभुज को। इसको मैंने क्या बताया था कि ऊपर से इसको ऐसे मोड़ लेना है। आया समझ में? ये देखो, ये इसने मोड़ा हुआ है यहाँ पर, ऐसे ही मैंने मोड़ा और इस भाग को अब मैंने अलग से काट देना है। ये देखो, इस भाग को भी मैंने अलग से काट दिया और ये हो गया बेटा जी तीसरा त्रिभुज तैयार। हो गया तीसरा त्रिभुज तैयार, दो बड़े और एक छोटा। अब ये आपके सामने आ जाता है ट्रपीजियम यानी कि समलंब, और इस समलंब को ये देख लो, मुड़ा हुआ भाग ऊपर से काटना था तो ये हिस्सा बच गया, इसको फिर बीच में से काट कर दो भाग करने हैं, तो इसको भी मैं बीच में से ऐसे मोड़ देती हूँ, मोड़ दिया और मोड़ने के बाद ये मैंने इसको बीच में से काट दिया, कट गया। अब इन दोनों ट्रापीजियम को भी हमने दो अलग-अलग भागों में काटना है। एक से तो मैंने यहाँ से काटना है समकोण त्रिभुज बनाते हुए, तो एक मेरा बच जाएगा वर्ग, देख लो इधर वर्ग बच गया और इधर मेरा ये समकोण त्रिभुज बच जाएगा। इसको मैं यहाँ से ये काट देती हूँ। ठीक है भाई, अब आप गिन लेना कितने पीस हो गए, अभी आपके सामने मैं सारे पीस ला देती हूँ। हो गया। और इसमें से अब हम काटेंगे एक समानांतर चतुर्भुज, जो कि बिल्कुल आसानी से कट जाएगा, आपको किसी स्केल की ज़रूरत नहीं। यहाँ से इसको उठाकर ऐसे मोड़ दो तो ये देखो ये समांतर चतुर्भुज बच रहा है और इधर एक और त्रिभुज हमें मिल जाएगा। और आपकी बुक वाले ने भी बिल्कुल ऐसे ही आपको बताया हुआ है। अब आप देखो भाई, एक दो तीन चार पाँच छः और सात पीस ये हमारे टेन ग्राम के हमें मिल जाते हैं। दिख रहे हैं आपको? हाँ, ये दिख गए सातों पीस आपको दिख रहे हैं, one two three four five six और एक ही नीचे रह गया था ट्रायंगल, ये हो गए सात पीस। तो ये जो तीन पेज पर इतनी सारी बातें बताई गई थी, खेलो टेन ग्राम, ये सब पेज नंबर 89, पेज नंबर 90 तक। अब ये आगे पूछ रहा है कुल कितने टुकड़े मिले हैं, सात मिले हैं हमें। इन टुकड़ों में पांच त्रिभुज हैं, इन पर नंबर लिख दें तो अच्छा रहेगा, तो हम नंबर लिख देते हैं। ये देखिए भाई, मैंने पहले लिख दिया है एक दो तीन चार पाँच छः और सात, और इसने भी इनको ऐसे ही जोड़ा हुआ है। ये कहता है इनको ऐसे जोड़ो कि फिर से वर्गाकार आकार मिल जाए। तो थोड़ा सा और हम इसको उलट पुलट लेते हैं, आ, हम कोशिश करते हैं कि हम यहाँ पर इसको जोड़ पाएँ। देखते हैं ये ऐसे भाई थोड़ा नंबर तो उलट पुलट हो जाएगा। ठीक है, एक त्रिभुज, ये गेम हो गया अब एक तरीके से आपका ना, वो पजल वाले गेम आते हैं फ़ोन में भी कभी आपने खेला हो कि खाली जगह में भरो और जोड़ो। एक त्रिभुज मैंने यहाँ लगा दिया और भाई ये वर्ग मैंने यहाँ लगा दिया, ठीक है, और ये बड़े वाला त्रिभुज मैंने यहाँ लगा दिया और भाई ये छोटे वाला त्रिभुज मैंने यहाँ लगा दिया, ये देख लो। तो फिर से आपका जो वर्ग है आ, वो ये अंदर चला गया ना, कागज़ है ना, ये देखिए एक बार फिर से आपका जो त्रिभुज है वो तैयार हो जाएगा। ये यहाँ नहीं मिल रहा, इसको पलट दो, इसका मतलब ये बराबर नहीं है। तो ये हमारा ये आ जाता है टेनग्राम पजल का फिर से एक बार वर्ग का रूप, ठीक है, समझ आया आपको। ये वर्ग हमारा तैयार हो जाता है यहाँ पर। ये देखिए यहाँ आपको हो सकता है कि थोड़ा सा गैप लग रहा हो, इससे बेहतर मैं आपको बिल्कुल एक लाइव टेनग्राम गेम दिखाती हूँ। ये देखिए दिखा आपको, और बिल्कुल इसी रूप में ये जुड़ा हुआ है। देखो भाई, त्रिभुज एक, त्रिभुज एक, त्रिभुज दो, समांतर चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, ये त्रिभुज है, ये वर्ग है, ये है और ये है। हो गया, ये सातों भाग हो गए। और इनको निकाल कर अब मैं दूसरे तरीके से भी जोड़ सकती हूँ कि एक, दो, और यहाँ पर मैंने लगा दिया ये वाला त्रिभुज, क्योंकि ये थोड़ा सॉलिड होते हैं तो मूव कम करते हैं, वो वाला हमारा सॉलिड नहीं होता। तीन, ठीक है भाई, और ये वाला त्रिभुज हमारा यहाँ आ जाएगा चार, और ये जो है समांतर चतुर्भुज, पहले समांतर चतुर्भुज को लगा लेते हैं हम। ये आ गया हमारा समांतर चतुर्भुज, और ये आ जाएगा भाई छोटा त्रिभुज, और ये आ जाएगा बड़ा त्रिभुज। अब आप देख लो दूसरे तरीके से मैंने इसको अरेंज कर दिया है, तो ये हो गया आपका टेनग्राम। अभी कुछ प्रश्न हैं जो मैंने वर्कबुक में भी करा दिए, मैं यहाँ भी बता देती हूँ। पहला प्रश्न था एक जैसी आकृतियों के जोड़े, तो मैंने बता दिया था ये दोनों एक जैसे हैं और ये दोनों एक जैसे हैं, ये आपके सामने बिल्कुल लाइव दिख रहा है। दूसरा प्रश्न है किन आकृतियों का क्षेत्रफल समान है, तो इन दोनों का समान है, और इन दोनों को आप देख सकते हो कि इन्होंने बिल्कुल बराबर, क्योंकि ये आधा था और उसका भी आधा आधा इन्होंने घेरा हुआ है, और ये दोनों भी हमने एक ही आकृति में से निकाले हैं, ठीक है। अब ये कहता है किन आकृतियों का क्षेत्रफल आधा लग रहा है, तो देखो भाई ये जो त्रिभुज है ना, त्रिभुज नंबर ये एक था, ये दो था, एक और दो का आधा तो ये वाला त्रिभुज है। अब आप खुद देख लो, मैं आपके सामने ही दिखा देती हूँ आपको, हो गया आधा। और इसका आधा ये वाले त्रिभुज है, इसका आधा ये वाला त्रिभुज है और ये वाला त्रिभुज है। तो इसे आप अपनी कार्यपुस्तिका में लिख लीजिएगा। मैं अब यहाँ आपको वर्बल बता रही हूँ कि एक व दो का आधा सात है और सात का आधा तीन और पाँच है। समझ में आ रही है बात?
ये देखो, मैं इसकी सहायता से जल्दी से आपको बता भी देती हूँ कि आकृति नंबर एक व दो का आधा कौन सी आकृति है? सात है। और सात का आधा क्षेत्रफल जो आकृति ले रही है वो तीन और पाँच है। अब आपसे ना एक प्रश्न पूछा गया कि आकृति नंबर पाँच यानी त्रिभुज, देख लो भाई कौन सी है आकृति नंबर पाँच, मैं थोड़ी बड़ी करके दिखा देती हूँ। ये वाला त्रिभुज इस पूरे वर्ग को कितनी बार में ढकेगा? पहले तो बताओ अंदाजे से और फिर बताओ माप के। अब मैं अंदाजा मैं अपना बता रही हूँ, आप देखो ये त्रिभुज इसका आधा है, यानी कि ये त्रिभुज ढकेगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बार में, यानी ऐसे चार त्रिभुज। देखो ये जो दो नंबर का त्रिभुज है, अगर ये चार बार आ जाए तो पूरा वर्ग ढक जाएगा, क्लियर है। तो ये कितनी बार आ जाए सात नंबर का? आठ बार, आठ बार आ जाए। और ये पाँच नंबर का इसका भी आधा, तो मेरा अनुमान है कि सोलह बार में ये ढक लेगा इस पूरे वर्गाकार क्षेत्र को। कितनी बार में? सोलह बार में, ठीक है। तो इसने कहा कि भाई यहाँ पर कि इसको माप कर बताओ, तो मैंने कर देना है सोलह बार में। और फिर अब माप कर देखते हैं इसको। अब अगर माप कर देखें तो हमें ऐसे सोलह त्रिभुज चाहिए जो कि मेरे पास नहीं है, और मैं या तो इनको घुमा फिरा कर देखूं, भाई एक और दो, ठीक है, दो ये हो गया, फिर इनसे आगे। लेकिन आप एक सिंपल सी बात को समझो कि ये त्रिभुज इसमें से निकल के आ रहा है, कितने बन रहे हैं? दो बन रहे हैं। तो इसको मैं इन जितने दो त्रिभुज मान लूँ, दो तो ये हो गए, हो गए दो ये, और ये दो हो गए, और ये फिर दो हैं तो दो दूनी कितने हो गए? चार। तो ये चार त्रिभुज हो गए, ये हो गए भाई हमारे चार त्रिभुज। तो चार तो ये हो गए और चार ये हो गए, आठ हो गए। अब इसको उठाकर यहाँ ले आओ, बारह हो गए, और इसको उठाकर यहाँ ले आओ तो सोलह त्रिभुज हमारा उत्तर आ जाएगा। तो इस वाले प्रश्न में आपने भर लेना अनुमान भी सोलह और सही सही भी सोलह। अब कहता है आकृति नंबर सात और चार के साथ भी यही प्रक्रिया दोहराओ। सात बड़ा त्रिभुज है और चार वर्ग है। अब सुन लो मेरी बात, सात दूसरे नंबर का त्रिभुज है, यानी कि ये जो त्रिभुज है, ये त्रिभुज आठ बार में ढक लेगा। अभी मैंने भाई ये कितनी बार में ढक रहे हैं? चार बार में। और ये वाला इनका क्या है, आ, अभी बताया मैंने आपको, दुगना है। ये वाला नीचे वाला इससे दुगना है, नीचे वाला इससे दुगना है, तो दो और दो चार और दो छः और दो आठ, तो आकृति नंबर सात यानी ये हरा त्रिभुज आठ बार में ढक लेगा। और अब ये बात कर रहा है वर्ग की। देखो बेटा, अब ये कहता है कि आकृति नंबर चार यानी वर्ग के साथ और नापो। अब वर्ग के साथ नापना मुश्किल होगा, आपको ये निशान दिख रहे होंगे, मैंने नापे हैं तो केवल चार ही पूरे वर्ग निकल रहे हैं, बाकी साइड में जगह बचती है। तो या तो हम कागज़ को लेकर इनको काट कर देखें, नहीं तो क्या करो भाई, इस वर्ग की भुजा नाप लो और इसकी नाप लो, इसके क्षेत्रफल को इसके क्षेत्रफल से भाग कर दो, डिवाइड कर दो, तो हमारे पास वर्गों की संख्या आ जाएगी। तो लगभग मैं कहूँगी कि नौ वर्ग बनेंगे। देखो बेटा, आकृति के माध्यम से मैंने सारा समझा दिया है। मैं जल्दी से इन प्रश्नों के जवाब दे देती हूँ कि आकृति नंबर छः कितनी बार ढक सकती है। मैंने वर्बल तो आपको बता दिया था सोलह बार, तो यहाँ भी सोलह लिखना है। और आगे बढ़ते हैं, दूसरे पर आ जाओ। आकृति नंबर सात जो कि बड़ा त्रिभुज था वो कितनी बार ढक रहा था? आठ बार। और वर्ग आकृति नंबर चार को मैंने अंदाजे से क्षेत्रफल नाप कर आपको बताया तो नौ बार ढक रहा था। चलें आगे। अब ये कहता है कि ये बाकी आकृतियों के साथ भी ये प्रक्रिया आप कर सकते हो। किस आकृति से पूरे क्षेत्रफल को मापना आसान है? तो बड़ा जो त्रिभुज है, देखो इसने जो बोला था कि ये जो त्रिभुज नंबर सात है ये इससे बोला था और इन छोटे त्रिभुजों से, तो सात नंबर से हमें ज़्यादा आसान लगा। तो आप यहाँ पर डायरेक्ट लिख दो सात नंबर के त्रिभुज से मापना आसान है। और जल्दी से अभी लाइन और पढ़कर बता देती हूँ कि बच्चों, आपने गतिविधि एक और दो में देखा कि क्षेत्रफल को मापने के लिए क्षेत्रफल का ही सहारा लेना पड़ता है, देखा था ना भाई। टेबल थी, टेबल को नापने के लिए उसने किसका प्रयोग किया था, तरह तरह की उस पर बुक्स लगा लगा के देखा था, देखा था ना। तो क्षेत्रफल को क्षेत्रफल से ही मापते हैं, लंबाई को लंबाई से ही मापा जाता है। कोई लंबाई कितने बालिश्त है, कितने पैर के बराबर है। और मानक रूप में बात करें तो लंबाई को सेंटीमीटर या मीटर के बराबर मापते हैं। ऐसे भाई बाल्टी में कितना पानी है इसको मापने के लिए भी गिलास का, मग का, जग का या लीटर का सहारा लेते हैं। और इसी प्रकार हम क्षेत्रफल को मापने के लिए पहले अमानक इकाइयों के साथ मापा है, बाद में हम उसे मीटर या सेंटीमीटर में मापेंगे। और ज़्यादातर देखा जाता है कि वर्ग से किसी भी आकृति द्वारा घेरी गई सतह को मापना आसान रहता है, लेकिन हमारे काम में नहीं रहा क्योंकि हमारे जो आकृति में वर्ग था वो बराबर नौ भागों में नहीं बट पा रहा था। तो ये था आपके इस वाले प्रश्न का उत्तर। आगे देखते हैं बेटा, ये कहता है दिए गए ग्रिड पर नौ वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल की अलग अलग प्रकार की आकृतियां बनाओ। चलिए बनाते हैं। देखो कुछ तो इसने खुद बना रखी हैं, आप देख सकते हो। पहली आकृति कलर चेंज करके मैं दिखाऊं तो देखो पहली आकृति तो इसने ये वर्ग ही बनाया हुआ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। दूसरी आकृति ना ये एल है ना यू है, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ वर्ग बने हुए हैं। एक आकृति हम बना लें, अगर मैं नौ ऐसे ले लूँ खाने, देखना एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो ए, ये यहाँ से मिटा दिया हमने। और ये खाना जो हमारा बनता है इसको हम ज़रा इंक भर दें इसके अंदर अच्छे से।
और मोटा हो जाएगा ये हमारा, बहुत मोटा हो जाता है भाई। ये, ये आकृति मैंने बना दी, ठीक है। और आगे चलूँ, इसमें एक लंबाई है और थोड़ा सा यहाँ से सफाई कर देते हैं इसकी। एक लंबाई है और एक नहीं, नौ लंबाई है और एक इसकी चौड़ाई है। खाने आप गिन सकते हो कितने भरे हुए हैं, एक दो तीन चार, हैं, और भाई पाँच छः और सात और आठ और नौ, तो हो गया नौ क्षेत्रफल। अब और आगे बढ़ो भाई। देखिए भाई, एक तो मैंने वो नौ वाली ग्रिड आपको बना के दिखाई थी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, तो वन बाय नाइन की तो ये आयत हो गई। इसमें मैंने रंग भी भर दिया था, आप भर लेना। अब ले लो, मान लो यहाँ से शुरू करा, एक दो तीन और चार, ठीक है, चार खाने तो ये हो गए पाँच छः और सात आठ और नौ, ये हो गए नौ खाने। देख लो भाई आप, यू बना दिया मैंने ये। इस यू में अगर मैं रंग भरती हूँ तो ये आप गिन लो कितने खाने हैं। अब आप आराम से गिन सकते हो, काउंट कर सकते हो, नहीं तो मैं आपको काउंट करके अभी दिखा देती हूँ। देखो एक, थोड़ा सा साइज छोटा करना पड़ेगा, बहुत मोटा हो गया है। दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और भाई ये तो हो गए दस, दस हो गए तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा इसको इरेज कर दो, यहाँ से इरेज कर दो, ये देखो इरेज कर दो, हो गए नौ, ठीक है। तो दो फिगर मैंने आपको बनाकर यहाँ पर दिखा दी हैं जिनके अंदर नौ वर्गों ने जगह घेरी है। तो इसका जो क्षेत्रफल है वो है नौ वर्ग सेंटीमीटर, इसका भी क्षेत्रफल है नौ वर्ग सेंटीमीटर, इससे ऊपर जो आए फिगर थी वो भी नौ और वर्ग का क्षेत्रफल भी नौ। अब ये कहता है कि सोचो, क्या सोचो कि क्षेत्रफल के लिए वर्ग सेंटीमीटर क्यों प्रयोग किया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि लंबाई और चौड़ाई दोनों को मिलाकर ही हम कोई जगह घेर पाते हैं। अब लंबाई भी मीटर में है और चौड़ाई भी मीटर में है, और दोनों की जब गुणा करते हैं तो एम गुणा एम एम स्क्वेयर हो जाता है, मीटर का स्क्वेयर हो जाता है, इसलिए वर्ग मीटर या वर्ग सेंटीमीटर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। अपने आस-पास की छोटी-छोटी चीज़ें जैसे पत्ता, रबड़, माचिस की डिब्बी, अन्य उपलब्ध सामग्री को पेपर पर रखकर पेंसिल की सहायता से आउटलाइन बना लें और इनका क्षेत्रफल उसमें आने वाले वर्गों की संख्या गिनकर ज्ञात करें। और वर्ग गिनते समय इन बातों का ध्यान रखना कि इन बातों का वो देख लो। जैसे मान लो ये क्या कह रहा है, माचिस की डब्बी है। अब मैं एक माचिस की डब्बी लाई, मैंने यहाँ रखी और मैंने इस पर ऐसे निशान लगा दिया।
ठीक है, इस तरीके से निशान लगा दिया। अब ये कहता है कि इनके अंदर कितने वर्ग आए वो गिनो। तो अब नियम सुन लो, जो वर्ग पूरे हैं उन्हें पूर्ण वर्ग गिना जाएगा, जो वर्ग आधे हैं उन्हें आधा। आधा का मतलब मान लो ऐसे है कोई आकृति ऐसे जा रही है, ये, ये आकृति है, ये त्रिभुज है, तो ये आधा है, ये आधा है, ये आधा है और ये पूरे हैं, तो इसमें एक दो और तीन तो पूरे हो गए। सुन लो मेरी बात, जो मैंने अच्छा अच्छा रंग भरा है ना, ये तीन तो हो गए पूर्ण वर्ग, और एक दो और तीन मैं ग्रीन कलर यूज करूं तो एक ब्लू दो तीन आधे हो गए। सुन रहे हो मेरी बात को, तीन आधे हो गए, हाफ हो गए। तीन आधों का मतलब डेढ़ हो गया, तो तीन जमा डेढ़ साढ़े चार, यानी इस त्रिभुज का क्षेत्रफल साढ़े चार वर्ग सेंटीमीटर वर्ग हो जाएगा। जो आधे से बड़े हैं उन्हें एक गिन लेना, और जैसे मान लो इतना भर रहा है कोई वर्ग तो इसको आपने पूरा एक गिन लेना, जो आधे से कम है उनको छोड़ देना है। आगे बात यहाँ तक समझ में। तो अब हम सबसे पहले माचिस ले लेते हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह वर्ग पूरे पूरे भर रहे हैं, तो वो मैं यहाँ लिख देती हूँ। इन्होंने पत्ता कहा है, पत्ता मैंने अभी नहीं लिखा है, तो मैं पहले यहाँ लिख रही हूँ माचिस। माचिस में पूर्ण वर्ग कितने हैं? बारह, कोई आधा नहीं, कोई आधे से बड़ा नहीं, कोई आधे से छोटा नहीं, तो कुल वर्ग बारह, तो क्षेत्रफल हो जाएगा बारह वर्ग सेंटीमीटर। आप इसको भर लेना क्योंकि मैं बैक जाऊंगी तो मुझे ये मिटाना पड़ेगा। अब मैं उस पर एक पत्ता बनाऊंगी, ठीक है। आगे चलें। <laughs> ये देखो बेटा, मैंने पत्ता तो लिया नहीं, लेकिन पत्ता बनाने की पूरी पूरी कोशिश की है। तो अब हम इसमें पिंक कलर से गिनते हैं कि पूरे पूरे वर्ग कितने हैं। देखो एक दो तीन चार पाँच छः और सात और आठ, और इसको भी हम पूरा गिनेंगे क्योंकि ये भी आधे से ज़्यादा भरा हुआ है। और एक ये हो गया दस। नोट कर लेना भैया, अब आप दस तो पूरे पूरे वर्ग इस पत्ते ने ले लिए। अब आधे आधे देखो, ए ये वाला है आधा, ये वाला है आधा, ये वाला है आधा, तीन, और आधे से कम गिनना नहीं है तो इस हिस्से को भी नहीं गिनेंगे, इसको भी नहीं गिनेंगे, इसको गिनेंगे, ये भी आधे से कम है। तो एक दो, जहाँ मैं गोला लगा रही हूँ, तीन और ये चार, चार कैसे वर्ग हैं? आधे। चार कैसे वर्ग हैं? आधे। आप अपने क्लास में इसको करना है, ऐसी ग्रिड अपनी मैम से ले लेना, ग्राफ पेपर ले लेना और पत्ता लेकर आउटलाइन खींच के फिर आप गिनना। ये तो मैंने जो पत्ता बनाया उसमें उसका बता रही हूँ। तो दस पूरे और चार आधे हैं। अब देखते हैं पत्ते का क्षेत्रफल क्या आता है। दस पूरे हैं, चार आधे हैं। अच्छा, आधे से बड़ा एक आया था, फिर तो हम इसको थोड़ा गड़बड़ कर रहे हैं, एक मिनट रुको।
नौ पूरे हैं, चार आधे हैं, एक आधे से बड़ा था, आधे से कम कोई नहीं था, तो नौ तो ये हो गए, आधे से बड़े को भी पूरा गिनेंगे दस हो गए, जो चार आधे आधे थे वो दो के बराबर हो गए, तो ये भी बाई चांस बारह वर्ग सेंटीमीटर आया है। और याद कर लो माचिस का मैंने बताया था बारह वर्ग पूरे पूरे थे तो उसका क्षेत्रफल भी बारह वर्ग सेंटीमीटर आया था। अब और आगे बढ़ते हैं, तीन खाने और हैं और उसने हमें जो जो सामग्री बताई थी, रब पत्ता हो गया, रबड़ हो गया, वो माचिस की डिब्बी कह रहा है, नहीं माचिस की डिब्बी हो गई, रबड़ रह रहा है, रबड़, इरेजर, इरेजर होता है ना आपके पास मिटाने वाला, तो वो भी आयताकार होता है, छोटा सा होगा इतना सा, तो इरेजर में छः खाने आ रहे हैं, ज़रूरी नहीं है छः आए, चलो मैं इसको थोड़ा सा इरेज करती हूँ और दूसरा बनाते हैं छोटा सा और इरेजर। देखो एक बार, मैं हर बार पूरा नहीं लेती हूँ, आपको आधा लेके भी समझाती हूँ। ये इरेजर है, तो इसमें चार तो पूरे आ गए और दो आधे आ गए, ठीक है, चार तो पूरे आ गए और दो आधे आ गए। तो अब दो का मैं भरवा चुकी हूँ पहले रबड़ में, चार तो पूरे, दो आधे, आधे से ज़्यादा कोई नहीं, आधे से कम कम कोई नहीं, जो दो आधे हैं वो तो एक बन जाएंगे और पाँच वर्ग हो गए, तो क्षेत्रफल हो जाएगा पाँच वर्ग सेंटीमीटर। और सामग्री लेते हैं हम, और कोई सामग्री हम ले लेते हैं, मान लो एक पाँच रुपये का सिक्का ले लिया भैया आपने, हम्म, और उस पाँच रुपये के सिक्के को रख कर हमने ये बाउंड्री, बल्कि मेरे पास इसमें इरेजर है, रबड़ है, उसी को ले, वो सॉरी सर्कल है, उसी को ले लेते हैं और ये हो गया भाई पाँच रुपये का सिक्का रख दिया आपने। अब इसमें गिन लो पूरे पूरे वर्ग कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात तो बिल्कुल पूरे हैं और ये आ गया आठ, बल्कि ये पूरा ऊपर तक टच कर रहा है, तो आठ तो हो गए बेटा जी बिल्कुल पूर्ण वर्ग। आधे से ज़्यादा पूछता है ये कितने हैं, तो आधे से ज़्यादा के लिए मैं ले लेती हूँ ब्लू कलर। तो देखो एक दो, दो ये आधा है, ये भी आधा है, तो दो आधे से ज़्यादा, दो हैं आधे से ज़्यादा, और जो आधे हैं वो कितने हैं उनके लिए मैं ले लेती हूँ ग्रीन कलर। आधा देखो भाई, एक ये रहा, एक ये रहा, दो, दो ही हैं भाई। देखो ये वाला आधे से कम है, ये भी आधे से कम है, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, इसको भी छोड़ दो और इसको भी छोड़ दो। तो आप अब ध्यान देना, आठ पूरे हैं और ये दो आधे आधे हैं और दो आधे से ज़्यादा हैं, ठीक है, आठ दो और दो, ठीक है। अब मैं इसको आगे भर रही हूँ। यहाँ मैंने सामग्री लिख देनी है पाँच रुपये का, कलर चेंज कर लेती हूँ मैं, पाँच रुपये का सिक्का। पूर्ण वर्ग कितने थे? आठ। आधे कितने थे? दो। आधे से बड़े थे दो, आधे से कम एक भी नहीं, तो कुल गिन लो आठ तो ये हो गए भाई। आठ जमा पूरे आधे से बड़े हैं उनको भी पूरा गिनना है दो, और दो आधे हो गए एक, आठ और दो दस और एक ग्यारह वर्ग सेंटीमीटर। ये हो गई चार सामग्री। एक सामग्री और देखते हैं हम। अगर आपकी ग्रिड बड़ी है तो आप उस पर अपना ज्योमेट्री बॉक्स भी रख सकते हो भाई। तो ज्योमेट्री बॉक्स फिर से वही हमारा आयताकार मिलेगा, तो ये इस तरह का रख लो, गिन लेना एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और आठ तिया ये तीन है, गिन लो तीन है तो आठ तिया चौबीस हो गए। तो यहाँ पर एक लास्ट ऑप्शन और मैं यहाँ लिख देती हूँ ज्योमेट्री बॉक्स, जियोमेट्री टी है ये, ज्योमेट्री बॉक्स। ज्योमेट्री बॉक्स में पूरे पूरे चौबीस वर्ग हैं, कोई आधा नहीं, आधे से ज़्यादा नहीं, आधे से कम नहीं। तो ज्योमेट्री बॉक्स का क्षेत्रफल हो जाएगा चौबीस वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, मैं उम्मीद करती हूँ समझ आ रहा है आपको। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है। बाढ़ का माप। रोहित अपने पिताजी के साथ खेत में गया और वहां जाकर उन्होंने देखा कि कुछ आवारा पशु खेत में घुसे हुए और खेत में खड़ी हुई फसल को क्या कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं। यह सब देखकर यह सब देखकर रोहित और उसके पिताजी बड़े परेशान हुए। अब आगे चलो, रोहित और उनके पिताजी की समस्या के समाधान में उनकी सहायता कीजिए। सोचकर बताएं कि क्या किया जाए कि वो पशु से अपनी फसल बचा सके। तो बहुत सिंपल सी बात है, खेत के चारों तरफ बाड़ लगवा दें। ये सारी बात आप लिख लेना, खेत के चारों तरफ बाड़ लगवा दें। रोहित ने अपने पिताजी को खेत के चारों ओर तार की बाड़ लगाने का सुझाव दिया। शायद आप में से भी कुछ बच्चों ने बाड़ के बारे में सोचा होगा। क्या आप बता सकते हैं रोहित के पिताजी को खेत के चारों ओर तार लगवाने के लिए कितनी लंबी तार लानी होगी? तो बहुत सिंपल है, नाप लो भाई। ये कह रहा है दो सौ मीटर, तो ये है, सौ ये है। जब ये दो सौ है तो इसके सामने ये भी कितना है, दो सौ है, और ये, ये वाला सौ है तो इसके सामने वाला भी सौ है। अब चारों तरफ का नाप लो, दो सौ, दो सौ, सौ और सौ, चारों को जोड़ दो। तो जो तार की लंबाई है जो उसके पिताजी को चाहिए, वो जो तार की लंबाई है वो कितनी हो जाएगी, दो सौ जमा सौ जमा दो सौ जमा सौ, दो और एक तीन और दो पाँच और एक छः, वो चाहिएगी उसके पिताजी को छः सौ मीटर। तो ये वो यही कह रहा है कि बच्चों आपने खेत की सभी भुजाओं को जोड़कर तार की लंबाई पता लगाने की कोशिश की। किसी भी आकृति की सभी भुजाओं के योग को उसका परिमाप कहते हैं। समझ आ गई बात। तार की बाड़ लगाने के बाद एक दिन रोहित और पिताजी खेत से वापस आ रहे थे। रास्ते में रोहित का दोस्त सोहन बहुत परेशान मुद्रा में खड़ा मिला। रोहित के पिताजी ने सोहन से उसकी परेशानी का कारण पूछा। अब सोहन क्या कहता है कि मेरे खेत में भी खड़ी फसल को पशुओं ने खराब कर दिया है। तो उन्होंने भी ये कहा कि मुझे भी आप अपने खेत पर आपकी तरह बाड़ लगानी और एक नहीं तीन तार की बाड़ लगानी है ताकि पशु खेत में ना घुस सकें। यानी पहले तार को एक बार लपेटा, फिर तार को दो बार लपेटा और फिर तार को तीन बार लपेटा। यानी कि कितना लंबा तार सोहन को चाहिए, तो 200, 150, 200, 150 और उसका भी तीन गुणा, तो 200 जमा 150 जमा 200 जमा 150 और उसका भी तीन गुणा। तो देख लो भाई 200 और 200 400 और 150 150 300 700, तो ये हो गया तीन गुणा 700 और 700 को तीन से गुणा करोगे तो ये आपका आ जाता है बेटा जी 2100 मीटर, यानी उसको 2100 मीटर लंबा तार चाहिए। आगे बात समझ में, और आगे चलते हैं।
अब देखिए बेटा, ये एक प्रश्न और पूछ रहा है कि राम और रमन को अध्यापक ने कुछ आयताकार और वर्गाकार आकृतियों के परिमाप निकालने को कहा, आप भी इनके परिमाप ज्ञात करो। परिमाप क्या है? मान लो मैं यहाँ से चलना शुरू करूँ और मैं ऐसे चली, ऐसे चली, ऐसे चली और ऐसे चलकर वापस आई, तो मैंने कितनी जगह घेरी वो परिमाप है। अब ये भुजा दस है तो इसके सामने भी दस है, ये दो है तो इसके सामने भी दो है, तो मैं कितना चली वो देख लो भाई। दस जमा दो जमा दस जमा दो, बारह और बारह चौबीस, तो आप यहाँ पर लिख दीजिएगा परिमाप है चौबीस सेंटीमीटर। अगला वर्ग है, नहीं अगला भी आया तो ये चार है और ये तीन है, तो ये चार है और ये तीन है, यानी कि चार जमा तीन जमा चार जमा तीन, तो ये हो जाएगा चौदह सेंटीमीटर। और ये चार और आठ बारह, और फिर पूरा भाई चार और आठ बारह, और इतना हिस्सा ये बच रहा है, तो बारह बारह कितना हो जाता है चौबीस सेंटीमीटर। चलिए भाई अब ये क्या पूछता है उन प्रश्नों को देखते हैं। आयताकार आकृतियों का परिमाप निकालते समय कुछ बातों पर आपने ध्यान दिया होगा कि इसमें लंबाई कितनी बार आई, दो बार, चौड़ाई कितनी बार आई, दो बार। देख लो भाई ये दोनों लंबाई हैं, ये दोनों चौड़ाई हैं, ये लंबाई है, ये चौड़ाई है, ये लंबाई है और ये चौड़ाई है, तो दोनों दो दो बार आ गई, यानी दो बार लंबाई और दो बार चौड़ाई को जोड़ दें तो आयत का परिमाप आ जाएगा। दो लंबाई जमा दो चौड़ाई, दो को बाहर ले लो और आप लिख सकते हो लंबाई दो ब्रैकेट लंबाई जमा चौड़ाई, यानी लंबाई और चौड़ाई को जोड़कर दुगना कर दें तो आयत का परिमाप आ जाएगा। कुछ और आकृतियों का परिमाप आपसे अब ये पूछ रहा है। <clears throat> वर्गाकार दो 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 दो, तो दो को चार बार जोड़ दो या चार से गुणा कर दो, आठ सेंटीमीटर आ गया। चार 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 चार, चार को चार बार जोड़ दो या चार से गुणा कर दो तो चार चौक आ, कितना आ जाएगा? 16 सेंटीमीटर हमारा परिमाप आ जाएगा। क्या आप वर्ग के परिमाप का सूत्र बना सकते हो? तो आप लिख दो चार गुणा भुजा, यानी वर्ग की भुजा को चार बार गुणा कर दोगे तो वर्ग का परिमाप आ जाएगा। अब हम अन्य आकृतियों को देखते हैं। नीचे दिए गए प्रत्येक चित्र में ए से चलना आरंभ करें और बाहरी किनारों पर चलते हुए ए पर आने के लिए कितनी दूर चलेंगे। ये ए है, यहाँ से चली चार और चार आठ और चार बारह। ए से शुरू होकर ए पर आने पर तय की गई दूरी कितनी है? चार जमा चार जमा चार यानी बारह मीटर। तो समबाहु त्रिभुज का परिमाप कितना हो जाएगा? बारह मीटर। आगे बढ़ते हैं, फिर एक वर्ग दे दिया, ए से चलो दस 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 दस, तो कितनी दूर चले हम? दस चार बार चले तो दस चौके कितना हो गया? चालीस मीटर। ये परिमाप भी हो गया और तय की गई दूरी भी हो गई। अब ये पंचभुज है, ए से चले, देखो ये ए है, दस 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 दस, तो ए से चलकर ए पर वापस आने में तय दूरी दस जमा दस जमा दस भी लिख सकते हो, नहीं तो आप दस गुणा पाँच भी लिख सकते हो, जो कि हो गई पचास मीटर और पंचभुज का परिमाप हो गया पचास मीटर। बहुत ही आसान है।
अब ये कहता है आइसोमेट्रिक शीट का प्रयोग करते हुए 16 सेंटीमीटर परिमाप की अलग अलग आकृति बनाओ। देखो इसने बना रखी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलह, सोलह बना रखे ना, मैं बनाऊँ ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। ये कह रहे हैं इनका क्षेत्रफल भी निकालते जाओ, आगे कहेगा तो मैं पहले ही बता दूं। एक दो तीन चार पाँच छः, देखो कितने खाने बन रहे हैं अब, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो इसका क्षेत्रफल हो गया सात वर्ग मीटर। और ये कितने खाने घेर रहा है, अब ये भी देख लो, देख लो जरा, सोलह, तो इसका क्षेत्रफल हो गया सोलह वर्ग मीटर। अब ले लो एक आयत, एक दो और तीन, आयत तो भाई उससे बनेगी फिर दो और आठ से, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और ये सोलह हो गया। लेकिन इसका जो क्षेत्रफल है वो भी कितना आ रहा है, सोलह वर्ग मीटर आ रहा है। समझ में आई बात? तो बेटा ये तीन आकृतियाँ मैंने आपको बना के दिखा दी हैं। एक तो ये बनी हुई थी, एक हमने चार भुजा का वर्ग बनाया था, एक हमने आयत बनाई थी। आप इसमें इतना कर सकते हो कि एक आयत आप इस तरह बना सकते हो जिसकी चौड़ाई दो हो और लंबाई लंबाई दो हो और चौड़ाई आठ हो, वरना यही तीन आकृतियाँ अभी हम बनाएंगे। हम त्रिभुज नहीं बना सकते क्योंकि त्रिभुज में ये चीज़ जो है हमें ज्ञात नहीं है। तो इन्हीं से हम आगे के प्रश्नों का जवाब देते हैं कि ये क्या कह रहा है। इन आकृतियों का क्षेत्रफल कितना है। तो जो पहली आकृति थी उसका क्षेत्रफल मैंने आपको बता दिया था सात वर्ग सेंटीमीटर है। दूसरी वर्ग थी जिसका क्षेत्रफल था सोलह वर्ग सेंटीमीटर और तीसरी आयत थी जिसका क्षेत्रफल था सोलह वर्ग सेंटीमीटर। ठीक है, ये
तो ये था बेटा जी आपका कंप्लीट चैप्टर नंबर चार। अगर लेक्चर पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Thank you.